ये क्या है ना?
क्या कर रहे बाबू?
तो आज है Diwali का दिन, ऑलमोस्ट सारी तैयारियां हो चुकी हैं।
बाबू क्या कर रहा है बेटा? क्या कर रहा है बाबू? हाँ बेटा, खा खा खा, वन पीस
वन पीस ले लो।
ये खाएगा?
ये।
ओके, ये खाएगा, खा लो।
ओके,
ठीक है, फिनिश करो, फिनिश करो।
तो घर का डेकोरेशन हो गया है। हम लोगों ने ऑलमोस्ट सारा काम मतलब कल ही कर लिया था। लाइट वाइट जो भी डेकोरेशन वगैरह हम लोगों को करनी थी थोड़ी बहुत, वो हमने कल ही कर ली थी। लेकिन अभी इस तरह से सारी चीज़ें निकाल रहा है, तोड़ रहा है, फेंक रहा है। कुछ बच्चों के साथ ये सारी चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल हो जाती हैं। तो आज मुझे सिर्फ रात के लिए खाना बनाना है और रंगोली वगैरह बनानी है बस। और आशीष पूजा में बैठेंगे तो उनका फास्ट है। पहले हम लोगों ने सोचा था कि हम दोनों ही पूजा में बैठेंगे, बट अव्यू को रखना फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है, किसी एक को तो रखना ही पड़ेगा। तो आशीष बोले कि मैं बैठ जाता हूँ पूजा में। और अभी मैं बना रही हूँ यहाँ पर पम्पकिन की सब्ज़ी, तो जिसे कि हमारे तरफ कोहड़ा बोलते हैं, बहुत लोग कद्दू भी बोलते हैं इसे। और Diwali के दिन खास करके इसे बनाया जाता है हमारे यहाँ। तो सबसे पहले मैं इसी की सब्ज़ी बनाऊंगी क्योंकि ये बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाती है। और इसकी जो सब्ज़ी की रेसिपी है मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। और थोड़ी बहुत तैयारी मैंने कल ही करके रखी थी क्योंकि आज के दिन बहुत ज़्यादा काम होता है तो इतना टाइम नहीं मिल पाता है। तो मैंने इधर कढ़ाई में तेल, जीरा, तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च, हींग, सौंफ, थोड़ी सी मेथी और सरसों ऐड किया है। और अब मैंने इसमें जो कद्दू है, कोहड़ा जो भी बोलते हैं, वो मैंने ऐड किया, साथ ही हल्दी नमक ऐड कर दी है। और इसे बनने में ना बहुत कम टाइम लगता है, बहुत जल्दी से ये सॉफ्ट भी हो जाती हैं। अब मैंने यहाँ पर ऐड किया है सब्जी मसाला, मिक्स मसाला जिसे कि, और इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है आप लोगों के साथ। और इस तरह से मसाले वगैरह बना के रख लेने से ना सब्जियाँ बहुत ही जल्दी फटाफट से बन कर के तैयार हो जाती है। तो उसके बाद मैंने एक से डेढ़ चम्मच सब्जी मसाला ऐड किया। उसके बाद अदरक मिर्च कूट के रखी थी मैंने कल ही, तो वो मैंने इसमें ऐड करी है। और इसे अच्छे से थोड़ी देर के लिए भून लेंगे तो ये यहाँ पर ना सॉफ्ट होना स्टार्ट हो जाती है।
उसके बाद मैंने इसमें थोड़ी सी चीनी ऐड करी है, क्योंकि जो कद्दू है वो बिना चीनी के नहीं बनाई जाती है। कोई लोग चीनी ऐड करते हैं, कुछ लोग गुड़ ऐड करते हैं, आपको जो पसंद हो आप ज़रूर से ऐड कीजिएगा। और ये कद्दू की सब्ज़ी ना एकदम चटपटी खट्टी मीठी बन करके तैयार होती है। और आज अब ये खुद से खेल रहा था तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। वो जनरली खुद से खेलता नहीं है, हमेशा किसी ना किसी एक को खेलना पड़ता है उसके साथ, बट आज वो खुद से खेल रहा था तो सारे जो काम है जल्दी से यहाँ पर हो रहे थे। उसके बाद मैंने जो कद्दू है ना उसमें पानी ऐड कर दी है और इसे पकने के लिए रख दिया है। दूध को मैंने बॉईल किया है, मतलब मैं इसकी सवई बनाने वाली थी, बट फिर आशीष बोले कि सवई मत बनाओ क्योंकि ऑलरेडी इतना सारा मीठा खाया जा रहा है, अब सवई बनाओगी तो एक और मीठा हो जाएगा, तो फिर मैंने नहीं बनाया। और अभी मैं बना रही हूँ यहाँ पर आलू गोभी की सब्ज़ी। तो गोभी को मैंने कल ही मतलब साफ़ करके धो के रखा था। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर गोभी को भून रही हूँ और जो आलू थे वो भी मैंने कल ही बॉईल करके रखे थे। और दिवाली के दिन जितना कम काम हो फिर भी काम ही होता है, आप कितना भी कर लो काम ख़त्म नहीं होता है। और साथ ही मैं बनाऊँगी यहाँ पर दही फुल्की, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। और इस बार मैंने दही बड़ा नहीं बनाया था, हर बार दही बड़ा या कांजी बड़ा बनाती हूँ, लेकिन इस बार सबको सर्दी जुकाम था तो मैंने नहीं बनाया, बट मुझे लास्ट में मन करने लगा दही फुल्की बनाने का। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मली बेसन लिया, उसमें हल्दी, नमक और थोड़ी सी मैंने इसमें हींग ऐड करी है। और इधर जो गोभी थे ना वहाँ मतलब भुन गए थे तो मैंने इसमें आलू ऐड कर दिया, उसे भी मैं यहाँ पर अच्छे से भूनूंगी। एक साथ मैं यहाँ पर ढेर सारे काम कर रही हूँ तो शायद आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा अटपटा लगे। और इधर जो लौकी मतलब लौकी बोल रही हूँ, कद्दू कोहड़ा की सब्ज़ी है ना वो रेडी हो गई। तो मैंने लास्ट में इसमें गरम मसाला ऐड किया है और इसे खाली करके मैंने रख दिया। और वापस से मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है धो करके। और जो टमाटर है ना वो मैं सब्ज़ी में ऐड करूँगी, आलू गोभी की सब्ज़ी में। और आलू गोभी की जो सब्ज़ी है ना मैं सूखी बनाऊँगी, मतलब एक ग्रेवी वाली होती है, तो मैं आज ग्रेवी वाली नहीं बना रही हूँ, ड्राई वाली ही बनाऊँगी। तो दो टमाटर लिए थे मैंने, यहाँ पर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया। सारे खाने मतलब बिना प्याज लहसुन के, ऑब्वियस पूजा वगैरह होता है तो इस तरह से प्याज लहसुन नहीं खाते हैं। तेल डाला है मैंने यहाँ पर कढ़ाई में, जीरा, हींग, मिर्च और तेज़पत्ता, साथ ही अदरक मिर्च मैंने कूट के रखी थी वो मैंने ऐड करी है एक से डेढ़ चम्मच। और जो टमाटर पिसा था ना वो मैंने ऐड कर दिया। इस तरह से जो आलू गोभी की सब्ज़ी है ना फटाफट से बन भी जाती है और टेस्टी भी लगती है खाने में और बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और अभी इधर आ गया है वापस से सारी चीज़ें निकालने। जब भी मैं इस तरह से किचन में खाना बनाती हूँ मोस्टली वो सोया रहता है, मतलब वीडियो जब मैं बनाती हूँ तो सोया रहता है, लेकिन आज वो एकदम जगा हुआ था। मैं इस तरह से कर रही थी सूट तो वो देख रहा था। उतनी ज़्यादा बदमाशियाँ नहीं करता वो, बट फिर भी करता है।
जो टमाटर वाला पेस्ट था ना, मतलब ग्रेवी, उसमें मैंने हल्दी, नमक और जो मिक्स मसाला वो ऐड किया, साथ ही लाल मिर्च का पाउडर, और उसे मैंने अच्छे से भूना है ताकि उसमें हम बाद में आलू गोभी को ऐड करें तो अच्छी बने। यहाँ जो बेसन वाला घोल था ना, मतलब जो जिसमें मैंने हल्दी नमक ऐड करी थी, उसमें मैंने थोड़ा सा सोडा डाल करके खाने वाला बस एक पिंच और उसका घोल तैयार करके रख लिया, जिसके मैं पकौड़े बनाऊँगी। और जो पकौड़े बनाएंगे उसे हम पानी में सबसे पहले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर पानी चढ़ा दिया गर्म होने के लिए, हल्का सा गुनगुना करना, बहुत ज़्यादा नहीं। नमक ऐड करी है मैंने थोड़ी सी ज़्यादा, क्योंकि जब इस तरह से हम पकौड़ों या फिर दही बड़ों को हम पानी में डालते हैं तो नमक की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। और इधर आलू गोभी में मैंने ऐड कर दिया है ग्रेवी में, और यहाँ पर एकदम लटपटी सी हो गई है। और किचन भी मतलब जितना काम करो किचन में, किचन उतनी ज़्यादा गंदी होती है, बट मुझे जनरली मतलब साफ़ किचन अच्छा लगता है, तो मैं काम के बीच बीच में क्लीन करती जाती हूँ। लास्ट में मैंने आलू गोभी की सब्ज़ी में कसूरी मेथी, बारीक कटा हरा धनिया और गरम मसाला ऐड किया है। और यहाँ पर जो आलू गोभी की सब्ज़ी वो बन कर के तैयार हो गई है, फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है।
ओह वाह, क्या बना ली पूजा?
आलू गोभी
और ये क्या बना ली?
दही पकौड़ा।
वाह, चलो हम बाबू को खिला के आते हैं।
और ये जो पकौड़े वाला घोल है ना, बेसन को बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, मीडियम ही रखना है। और जब तेल अच्छा गर्म हो जाए ना तो पकौड़े यहाँ पर इस तरह से तल लेने हैं। और पकौड़े देखते ही अब यूँ की जो भूख है ना वो बढ़ जाती है, वो एकदम चम्मच प्लेट निकाल के रेडी हो जाता है।
चलो कट करेगा, बैठ के कट करो, बैठ के, बैठ के बाबू कट करो, सिट डाउन करे, कट करना है। गरम होगा, गरम।
इस तरह से आपको अगर कुछ चटपटा झटपट से मतलब खट्टी मीठी तीखी वाली चीज़ या फिर चाट पसंद हो तो आप ये पकौड़े पकौड़े वाली दही ट्राई कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और बनाने में बहुत कम टाइम लगती है और सामान भी कम लगते हैं। यहाँ पर जो पकौड़े हैं वो मैंने पानी में डाल दिया और इस तरह से आपको पकौड़े ना पानी में बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं छोड़ना है, बस एक मिनट तक के लिए छोड़ना है, नहीं तो जो पकौड़े हैं ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे और टूटने लगेंगे। और इधर अब दही वाला घोल बना रही हूँ मैं, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप दही और आधा कप पानी ऐड किया। पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको पतला पसंद हो तो आप दही के मिक्सचर को पतला रख सकते हैं, या फिर अगर आपको थोड़ा सा चाट जैसे कि दही भल्ले वगैरह होते हैं तो आप थोड़ा सा गाढ़ा भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर मीडियम ही रखा है।
और अब जो दही वाला मिक्सचर उसमें मैंने पिसी हुई चीनी, काला नमक, सादा नमक और भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड किया है। साथ ही मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया ताकि जो कलर है ना अच्छा आए। आप इसमें ग्रीन चटनी, लाल चटनी, मतलब जैसे कि जो इमली वाली चटनी होती है वो भी ऐड कर सकते हैं। और जो पकौड़े हैं पानी से मैंने निकाल लिया है, उसे हम ऐड कर देंगे। साथ ही ऊपर से मैंने इसमें ऐड किया है चिली फ्लेक्स, भुने हुए जीरे का पाउडर और बारीक कटा हरा धनिया। आप चाहे तो ऊपर से हरी चटनी जो धनिया पुदीना की होती है वो भी ऐड कर सकते हो, उससे भी टेस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। लेकिन मेरे पास थी नहीं तो मैंने इसे सिंपल ही रखा। ऊपर से मैंने यहाँ पर इमली की चटनी ऐड की है। खाना पीना यहाँ पर सारा कुछ बन गया है। अब मैं सोच रही हूँ कि मैं पहले किचन को क्लीन कर लूँगी, बर्तन वर्तन धो लूँगी, उसके बाद मैं यहाँ पर पूरियाँ बनाऊँगी क्योंकि सारा खाना पीना बन गया है। तो मैंने यहाँ पर अब किचन को क्लीन करना स्टार्ट किया क्योंकि Diwali का दिन है, इस तरह से गंदा रहता है कुछ भी तो अच्छा नहीं लगता है। मैं रात के लिए कोई भी काम मतलब अपने लिए रखना नहीं चाहती हूँ कि मुझे ये ये करने हैं। तो मैं यहाँ पर अपने सारे काम ख़त्म कर रही हूँ फटाफट से। अव्यू को खाना पीना खिला करके मैंने उसे सुला दिया और मैं यहाँ पर आ गई हूँ रंगोली बनाने के लिए क्योंकि अव्यू जगह रहता है तो जो काम मतलब पाँच मिनट में हो वो दस मिनट लग जाते हैं करने में क्योंकि बार बार उसे ही संभालना पड़ता है। तो मैंने सोचा मैं उसे सुला लूँगी, फिर मैं ये सारे काम करूँगी। और आशीष भी आ गए मेरी यहाँ पर हेल्प करने के लिए और हम दोनों हर साल इसी तरह से साथ में ही रंगोली बनाते हैं क्योंकि रंगोली बनाने में टाइम लगता है और मतलब जैसे कि एक साथ में कोई हो ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगता है। तो यहाँ पर मेरी रंगोली ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है, मतलब कंप्लीट करके मैं यहाँ पर किचन में आ गई हूँ पूरियाँ बनाने के लिए। कि पहले मैंने सोचा था कि मैं रात में पूरियाँ बनाऊँगी, फिर आशीष बोले कि तुम पूरियाँ अभी बना लो जो भी खाने के लिए, क्योंकि रात में इतनी ज़्यादा थकावट हो जाती है ना कि फिर से किचन में आकर के खाना पीना बनाने का मन बिल्कुल नहीं होता है। बट मैंने यहाँ पर अपने खाने के लिए, मतलब हम लोगों के खाने के लिए पूरियाँ बना ली है और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा आटा छोड़ दिया जो कि मैं लास्ट में बनाऊँगी जब पंडित जी खाएंगे, क्योंकि पंडित जी को इस तरह से ठंडी पूरियाँ देना अच्छा नहीं लगेगा। और ये मैंने यहाँ पर सूरन की सब्ज़ी बनाई है जिसे कि जिमीकंद बोलते हैं और इसकी वीडियो मैंने नहीं शूट की थी। यहाँ पर मैं तैयार हो गई हूँ, दिए वगैरह मैं लगाने लगी हूँ, लेकिन इतनी ज़्यादा तेज़ हवा चल रही थी ना कि एक भी दिया जल नहीं पा रहा था, मतलब बार बार सारा बुझ जा रहा था। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ, बट फिर भी मैंने ऐसे ही जला करके छोड़ दिया। और ये मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने घर को कैसे डेकोरेट किया है। तो उतने प्रॉपर तरीके से तो मैं व्लॉग को शूट नहीं कर पाई थी क्योंकि सारा कुछ मतलब मुझे ही करना था। तो बट मैंने जितना भी किया है I hope आप लोगों को पसंद आएगा। देखिए मैंने कैसे सजाया है, मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा और बहुत सारा लाइक कीजिएगा इस वीडियो को। सात बजे के अराउंड पंडित जी भी आ गए थे और सारा काम हो गया था।
स्तोकदा स्तोकदा सोपानवे प्राणविश्चयामते सोसानमिन्द्र।
श्रेणी कर्म प्रकाशिनी तुम सहस्रणवो पाता।
उसके बाद सबसे पहले पंडित जी को भोजन करवाया हमने और पंडित जी को जो कोहड़े की सब्ज़ी है ना, पम्पकिन की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। वो बता रहे थे कि इससे पहले उन्होंने कभी नहीं खाया है। उसके बाद हम लोग नीचे चले आए क्योंकि ऑलरेडी पूजा की वजह से थोड़ा लेट हो गया था और अब यू कब से वेट कर रहा था कि कब चलोगे नीचे, कब चलोगे नीचे, वो पटाखे लेकर के वेट कर रहा था। और नीचे जब हम लोग आए तो काफ़ी ज़्यादा ठंड थी, बहुत ज़्यादा हवा वगैरह चल रहा था। अब यू को सर्दी ज़ुकाम भी हो रखा था। आशीष सारा दिन से फास्टिंग में थे तो उन्हें बहुत तेज़ की भूख लगी हुई थी। अब यू भी काफ़ी ज़्यादा थक गया था, मैं भी बहुत ज़्यादा थक गई थी सारा दिन काम काम करके। तो ऐसी रही हमारी दिवाली। कैसी लगी आपको ये व्लॉग मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा।